बच्चो आप हम English Reading के बाद English Writing की तरफ आते हैं अपनी Notebook ओपन करें बच्चो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने अपना पिछला होमरक कम्प्लीट कर लिया होगा आज मैं आपको आगे होमरक दे रही हूँ सबसे पहले Date Mention करें 18 Day 5 Month 2020 Year Homework, Topic, Missing Letters Topic, Topic, M-I-S-S-I-N-G, Missing, L-E-T-T-E-R-S, Letters, Missing Letters Red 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 L-E-G Leg L-E-G-L-E-G-E-G-H-E-N-H-E-N-H-E-N-H-E-N-H-E-N-H-E-N-H-E-N-H-E-N-H-E-U-Double L full, f u ll full, red leg hand full, red में आपने e के निचे dash डालनी है, leg में e के निचे dash, hand में e के निचे dash, और full में u के निचे dash, इसके बाद आपने closing line लगानी है, margin line भी लगानी है, और अपना home work बहुत निच राइटिंग में करना है, मैं उमीद करती हूँ कि आप लोग अपना home work बहुत अच्छे तरीके से याद भी करेंगे, और return भी करेंगे, ओके, अला हाफिस,